Hello दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे एक प्रश्न को जो कि आपके ekik niyam से जुड़ा हुआ है। तो प्रश्न है कि एक दर्जन केले का दाम अगर पचास रुपये है तो पाँच केलों का दाम कितना होगा। तो एक दर्जन एक दर्जन का दाम है पचास रुपये, मतलब कि बारह केलों का दाम है पचास रुपये, और हमें बताना है कि पाँच किलो का दाम कितना होगा। तो अगर हमें एक केले का दाम पता हो, अगर हमें एक केले का दाम पता है होता तो हम उसमें पाँच का गुणा कर देते और पाँच केलों का दाम निकल जाता। ठीक है, एक वस्तु का दाम अगर हमें पता हो तो ज़्यादा वस्तुओं का दाम निकालने के लिए जितनी वस्तुएँ रहेंगी उतने से गुणा कर दिया जाता है, तो ज़्यादा का निकल जाता है। लेकिन यहाँ पे हमें एक का नहीं पता है तो इसीलिए हम इस तरीके से नहीं निकाल सकते। अगर किसी तरीके से हमें एक केले का दाम पता चल जाता है तो हम पाँच किलो का दाम पता कर सकते हैं। तो देखिए कि बारह केलों का दाम जो है वो पचास रुपये है। तो अगर आपको इस तरीके से कभी दिया रहे तो बारह केले हैं और पचास रुपये के हैं, तो अगर आपको एक का दाम निकालना है और अधिक का दाम दिया हो तो भाग करते हैं। मतलब अधिक का दाम दिया हो, अधिक केले मतलब दिए गए हैं कि बारह केले, उनका पचास रुपये है, तो एक केले का दाम निकालना है आपको। तो कभी अगर ज़्यादा का दाम दिया हो, एक का दाम निकालना हो तो भाग करते हैं, और अगर एक का दाम पता हो और अधिक का दाम पता करना हो तो हम गुणा करते हैं। तो यहाँ पे तो हम भाग करके निकाल लेंगे और फिर आगे हम गुणा कर देंगे। तो बारह केलों का दाम पचास रुपये है तो एक का कितना होगा, हम पचास को भाग कर देंगे बारह से, तो बारह कम बारह बारह दो चौबीस, बारह दो छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, तो यहाँ पे दो हासिल हो गया, दशमलव लगा देंगे तो बारह एक कम बारह और फिर आठ और जीरो, बहत्तर का आठ। तो मतलब कि एक केले का दाम लगभग चार रुपये सोलह पैसे के करीब कुछ बैठेगा, चार रुपये सोलह पैसे के कुछ करीब बैठेगा। तो हम पाँच किलो का दाम किस तरीके से निकालेंगे, हमें पता है कि एक का दाम इतना है तो हम इसे पाँच से गुणा कर देंगे, तो हमारा आएगा बीस रुपये अस्सी पैसे। तो बीस रुपये अस्सी पैसे, तो पाँच किलो का दाम कितना होगा, बीस रुपये अस्सी पैसे। तो मतलब कि आपको दुकानदार को इस हाल में इक्कीस रुपये ही देने होंगे पूरे पूरे। तो हम ये कह सकते हैं कि पाँच किलो का दाम इक्कीस रुपये ही हो गए।